फ्रेंड्स, आज जैसा कि हम लोग अभी तक आ, सारा जो टैक्सोनॉमिक टर्मिनोलॉजी पढ़ चुके हैं उसको अब यूज़ करना है, जो कि प्रैक्टिकल और थ्योरी में हम उसका यूज़ करते हैं। आ, अभी तक मैंने आपको सबसे जो प्रिमिटिव फैमिली थी रेननकुलेसी वो बताई है। अब मैं आपको जो नेक्स्ट एक और प्रिमिटिव फैमिली है Brassicaceae वो बताने जा रही हूँ। इसे सरसों की फैमिली भी कहा जाता है Brassicaceae, और सबसे पहले इसका नाम क्रूसीफेरी रखा गया था, लेकिन चूंकि आईसीबीएन के नियम के अनुसार फैमिली के नाम के पीछे एसी आना चाहिए तो इसका नाम परिवर्तित करके Brassicaceae फैमिली रखा गया है। और अब जब इसका क्लासिफिकेशन की बात करते हैं तो बेंथम एंड हुकर ने इसको सब ग्रुप डाइकोटिलीडन्स में रखा है। क्लास इसकी पॉलीपेटली है, यानी पेटल्स इसके अंदर फ्री है। सीरीज थैलेमी फ्लोरी है और ऑर्डर पैराइटेल्स है। एंगलर एंड प्रांटल ने इसको क्लास डाइकोटिलीडनी में रखा है। सब क्लास है आर्किक्लमाइडी और ऑर्डर है रोडेल्स। ठीक है, अब इसके जो इम्पॉर्टेंट जो प्लांट्स हैं सब आप जानते हैं, वो मैं एक एक करके बताती हूँ। जो इस फैमिली के अंतर्गत आने वाले पौधे हैं आपने सब देखे हुए हैं, यूज़ किए हुए हैं, इसलिए इस फैमिली के पौधों को अगर आप उनके पिक्चर्स याद रखेंगे तो इस फैमिली के कैरेक्टर्स आपको बहुत ईजीली आप बता सकते हैं और इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस तो और भी अच्छे से आप उसकी बता सकते हैं। सबसे पहले इसका जो मेन प्लांट है जिसके नाम के ऊपर इस फैमिली का नाम रखा गया है वो है ब्रेसिका कंपेस्ट्रिस यानी सरसों। और ब्रेसिका कंपेस्ट्रिस आप जानते हो इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस जो है as a vegetable, as a spices, oil भी इसमें से निकाला जाता है, उसकी तरह इसको यूज़ करते हैं। इसी का एक और प्रजाति है ब्रेसिका, ब्रेसिका जुन्सिया जिसे हम राई कहते हैं, ब्रेसिका नाइग्रा जिसे काली राई कहा जाता है, ब्रेसिका रेपा जिसे हम शलगम कहते हैं, ब्रेसिका ओलिरेशिया वेराइटी बोट्राइटिस जिसको फूल गोभी कहा जाता है, ब्रेसिका ओलिरेशिया वेराइटी कैपिटेटा जिसे हम पत्ता गोभी कहते हैं, और रेफेना सटाइवस मूली। ये जो मुख्य प्लांट्स हैं जो इस फैमिली के अंतर्गत आते हैं, इन सब का इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस आपको बहुत अच्छे से मालूम है। As a vegetable, as a salad इनको यूज़ किया जा सकता है, स्पाइसेस में इनको यूज़ करते हैं, इनके मेडिसिनल प्रयोग भी हैं। और ब्रेसिका के बहुत सारी स्पीशीज़ जो हैं वो तेल निकालने के भी काम आती हैं, उनके जो सीड्स होते हैं तो ऑयल गिविंग प्लांट्स भी है। इसीलिए जहाँ पे सरसों की पैदा हो, पैदावार होती है या फसल होती है उसको पूरा ऑयल बेल्ट के नाम से भी जाना जाता है। पूरे विश्व में अगर देखा जाए, अगर इसके डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में देखते हैं तो वो ये कॉस्मोपॉलिटन है, पूरे विश्व में पाया जाता है ये, ये प्रजाति के जो पौधे हैं। टोटल 375 जनरा विश्व में पाए जाते हैं और 3200 प्रजातियां पूरे विश्व में पाई जाती हैं।
इंडिया में इसके 51 जेनरा एंड 138 स्पीशीज पाई जाती हैं। डिस्ट्रीब्यूशन जैसा कि मैंने बताया कॉस्मोपॉलिटन यानी पूरे विश्व में पाया जाता है। विंटर सीजन में इसकी पैदावार होती है। हिली एरियाज में ये ज़्यादा उगाई जाती हैं। हैबिट की बात करें तो ये इसके जो इस फैमिली के जो पादप हैं वो एनुअल्स भी हैं यानी एक वर्षीय भी हैं, द्विवर्षीय बाइनियल्स भी हैं और बहुवर्षीय पेरिनियल्स भी आते हैं। ज़्यादातर पादप हर्ब्स हैं यानी शाकीय पादप हैं। कुछ स्मॉल श्रब्स भी इसके अंतर्गत पाए जाते हैं। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टर जो इस फैमिली का वो ये वो है कि इस फैमिली के सभी पादपों में एक स्ट्रॉन्ग स्मेल पाई जाती है, एक पंजेंट सी स्मेल पाई जाती है, जिसकी वजह से इस फैमिली के जो पादप हैं वो अलग से पहचान में आते हैं। कैरेक्टरिस्टिक फीचर है that pungent strong smell is a characteristic feature of this family. Root की बात करें तो रूट में थोड़े से हमें मॉडिफिकेशन देखने को मिलते हैं, वो मैं आपको एक एक करके बता दूँ। मेन जो रूट होता है वो टैप रूट ही होता है, लेकिन वो टैप रूट बहुत सारे प्लांट्स में, इस कुल के बहुत सारे पादपों में वो मॉडिफाई हो जाता है, जिससे रिजर्व फूड मटेरियल उसके अंदर स्टोर रहता है। अब आप सबने शलगम देखा होगा, शलगम कितना फूला हुआ स्वलन होता है। ये टैप रूट है एक्चुअली जो फूल गया है और सूज, फूला हुआ रहता है और इसके अंदर बहुत सारा स्टोर्ड फूड जमा रहता है। मूली भी एक रूट है, इसका नाम है फ्यूजिफॉर्म रूट, ये मॉडिफिकेशन है रूट का। तो रूट जो है मेनली तो टैप रूट होता है, लेकिन वो मॉडिफाई होकर के रिजर्व फूड मटेरियल को स्टोर करने के लिए अपने आप फूल जाता है और स्वलन शेप ले लेता है। स्टेम की बात करते हैं तो जैसे मैंने बताया अगर सारे हर्ब जो हर्ब्स हैं इसके अंदर आने वाले प्लांट्स, तो स्टेम कैसी होगी, हर्बेशियस होगी। बहुत कम प्लांट्स हैं जिसके अंदर सेकेंडरी ग्रोथ आप, ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी, द्वितीय वृद्धि। जो स्टेम है वो एरियल है, इरेक्ट है, बहुत स्ट्रॉन्ग स्मेल है उसके अंदर। अब एक और आपने गोभी का नाम सुना होगा जिसको हम गांठ गोभी कहते हैं, नॉलखोल बोलते हैं, और उसका बोटेनिकल नेम है ब्रेसिका ओलेरेशिया वेराइटी कॉलोरेपा। ठीक है, इसका जो तना है वो फूला हुआ रहता है। जो आप गांठ गोभी कहते हो वो असल में क्या है, वो स्टेम है। स्टेम जो फूल गई है और कॉर्म जैसी होती है, इसमें भी फूड स्टोर्ड रहता है। इसी तरीके से अगर स्टेम की बात करते हैं तो जैसे मैंने कहा एरियल है, इरेक्ट है, लेकिन मूली के अंदर रेफेनस सटाइवस जो है मूली, उसके अंदर आपने तना देखा है क्या? जड़ जो है वो तो हम खाते हैं जिसको हम फ्यूजिफॉर्म रूट कहते हैं, लेकिन जो तना है वो अपन रूट के ऊपर डायरेक्ट पत्तियां देखते हैं। पत्तियों के और रूट के बीच में छोटी सी एक बहुत ही रिड्यूस्ड कंडेंस्ड फॉर्म में स्टेम भी पाई जाती है। तो मूली की जो स्टेम होती है वो हाईली कंडेंस्ड होती है। अब हम चलते हैं इस फैमिली की लीफ के बारे में।
अब अगर लीफ का डिस्क्रिप्शन करना है, टर्मिनोलॉजीज मैंने आपको सारी बता रखी हैं, तो आप मूली की पत्ती है या सरसों की जो पत्ती है उसको अपने दिमाग में उसका पिक्चर लेके आइए, कैसी दिखती है। सिंपल होती है, अरेंजमेंट अल्टरनेट होता है, स्टिप्यूल उसमें नहीं पाया जाता तो एक्सट्रिपुलेट कहते हैं। छोटे-छोटे से रोए वाइट कलर के बाल आपको पत्तियों पे नजर आते हैं, एकदम ताज़ा पत्ती तोड़ेंगे आप मूली की या सरसों की तो उसके ऊपर हेयर नजर आते हैं। तो जो भी कैरेक्टर्स आपको याद आते हैं वो आप लिख सकते हैं। पत्ती जहाँ पे पत्ती जब तने से जुड़ती है तो उसमें देखना है कि जो पीटियोल है वो मौजूद है या नहीं। तो Brassicaceae फैमिली के मेंबर सेसाइल होती हैं पत्तियां या सब सेसाइल। यदि पीटियोल है तो बहुत छोटा सा होता है। शेप जो होती है लाइरेट होती है। शेप्स मैंने आपको सारी बता रखी है। इन्फ्लोरेसेंस जो पुष्पक्रम है वो रेसीम है या मल्टीपल रेसीम है, सॉरी कंपाउंड रेसीम है या फिर कोरिम्ब है। आ, जो अपन देखते हैं सरसों के अंदर जो पीले पीले फूल होते हैं वो कंपाउंड रेसीम होता है। फ्लावर की बात करें तो उसमें ब्रैक्ट भी नहीं है, ब्रैक्टियोल भी नहीं है, तो ई ब्रैक्टिएट है, ई ब्रैक्टियोलेट है। डंडी अच्छी खासी पाई जाती है फ्लावर में, अगर सरसों का फूल आपको ध्यान है तो उसमें डंडी होती है। एक्टिनोमॉर्फिक है, बाइसेक्सुअल है, चूंकि चारों पार्ट्स मौजूद हैं इसलिए कंप्लीट है। जो पार्ट्स मौजूद हैं वो चार चार के गुच्छे में, चार चार के इंडिविजुअल इकाइयों में है, इसलिए पुष्प क्या कहलाएगा, टेट्रामेरस। ये सारी जो शुरू में हमने टर्मिनोलॉजी जो पढ़ी है टेक्सोनॉमी की वो सारे अब यहाँ पे काम आ रही है, उसको आप पूरी तरीके से अच्छे तरीके से याद कर लीजिए तो ये सारे टर्म्स यहाँ समझ आएंगे, क्योंकि उन टर्मिनोलॉजी को मैं दोबारा यहाँ पर नहीं बताऊंगी। तो टेट्रामेरस का मतलब है प्रत्येक इकाई के प्रत्येक जो है दल जो है कैलेक्स है, कोरोला, एंड्रीशियम, गाइनेशियम है, उसकी प्रत्येक इकाई कितनी कितनी चार चार की संख्या में है या चार के मल्टीपल में है। क्रूसीफॉर्म कोरोला होता है, क्या होता है क्रूसीफॉर्म अभी बताती हूँ। हाइपोगाइनस यानी ओवरी ऊपर है, बाकी सारे पार्ट्स नीचे हैं। हाइपो का मतलब नीचे, गाइनस का मतलब ओवरी, गाइनेशियम। अब जैसे ये क्रॉस दिख रहा है आपको, ये क्रॉस के फॉर्म में चार पेटल्स मौजूद हैं इसके अंदर। जैसे सरसों का फूल जो होता है ये चार पेटल्स हैं और ये क्रॉस के रूप में मौजूद होते हैं। क्रूसीफॉर्म नाम इसी क्रॉस को दिया गया है क्योंकि क्रॉस के ऊपर जीसस क्राइस्ट को क्रूसीफाई किया था, उसी से ये शब्द निकला है क्रूसीफॉर्म। और इसी पेटल्स का जो अरेंजमेंट है ये क्रूसीफॉर्म में, इसी वजह से इस फैमिली को क्या कहा जाता है, क्रूसीफेरी नाम दिया गया था। बाद में इसको बदल करके Brassicaceae नाम कर दिया गया। अब आते हैं फ्लावर के कैलेक्स के ऊपर। कैलेक्स यानी बाह्य दलपुंज जो होता है उसमें सेपल्स की संख्या चार है। चारों सेपल्स आपस में जुड़े हुए नहीं है, पॉलीसेपलस कंडीशन है। अरेंजमेंट टू प्लस टू है। आप देखिए दो बाहर है और दो अंदर है, ये दो बाहर है सेपल्स और दो अंदर है। अरेंजमेंट हो गया इम्ब्रिकेट। क्या हो गया, इम्ब्रिकेट। इसमें जो अंदर वाले ये दो सेपल्स हैं इसके यहाँ पे बीच में नेक्ट्रीज यानी मकरंद कोश पाया जाता है। Two inner sepals bear nectaries यानी मकरंद कोश, ये दोनों अंदर की जो इकाइयां हैं सेपल्स हैं उसके अंदर मकरंद कोश पाए जाते हैं।
कोरोला दलपुंज की बात करें तो मैंने जैसा बताया कैसे टाइप का है, क्रूसीफॉर्म टाइप का होता है, जिसमें चार पेटल्स हैं, पॉलीपेटलस चारों फ्री हैं, इस्टिवेशन वॉल्वेट है। अभी हम जब फ्लोरल डायग्राम बनाएंगे तो उसमें आपको पता चल जाएगा। हर एक पेटल के दो पार्ट हैं। देखिए नीचे से हर प्रत्येक पेटल लंबा और पतला होता है, ऊपर ये फैला हुआ और ब्रॉड होता है। नीचे का ये जो पतला जो पार्ट है इसको क्लॉ कहते हैं, ऊपर का जो फैला हुआ पार्ट है इसको हम लिम्ब कहते हैं। तो प्रत्येक पेटल के दो पार्ट होते हैं, क्लॉ और लिम्ब, और ये चार होते हैं संख्या में, चारों क्रॉस के रूप में मौजूद हैं। अब आते हैं पुमंग के ऊपर। Brassicaceae फैमिली का एंड्रीशियम। एंड्रीशियम में पुंकेसर यानी स्टेमन्स की संख्या है छः, सारे के सारे फ्री हैं इसलिए बोलेंगे पॉली एंड्रस। अरेंजमेंट है टू प्लस फोर यानी दो एक से हैं और चार एक से हैं। दो बाहर के रिंग में, दो रिंग में स्टेमन्स मौजूद है, एक बाहर के रिंग में दो हैं और अंदर के रिंग में चार हैं। तो अरेंजमेंट है टू प्लस फोर। इस Brassicaceae के टू प्लस फोर अरेंजमेंट को स्पेशल नाम है टेट्राडायनामस कंडीशन, जो कि मैं आपको पहले बता चुकी हूँ, जो हमने टर्मिनोलॉजी करी थी शुरू में। टेट्राडायनामस कंडीशन का मतलब है बाहर के जो दो स्टेमन्स हैं वो छोटे हैं, अंदर के जो चार स्टेमन्स हैं वो हाइट में, लंबाई में लंबे हैं। Outer two short and inner four are long. और जो एंथर फिलामेंट से जुड़ा है वो बेस से जुड़ा है, बेसिफिक्स। सारे एंथर्स अंदर की तरफ खुल रहे हैं इसलिए इंट्रोर्स हो गए। और at the base of short stamen small green nectaries are present. कहते हैं कि ये जो दो बाहर के जो स्मॉल स्टेमन्स हैं इनके बेस पे नेक्ट्रीज, ग्रीन कलर की नेक्ट्रीज यानी मकरंद कोश भी पाए जाते हैं, लेकिन केवल दो स्टेमन्स जो कि छोटे हैं जो बाहर के रिंग में पाए जाते हैं। अब हम आ-, आते हैं जायांग यानी गाइनीशियम पे। गाइनीशियम बाइकार्पिलरी, दो कार्पल्स हैं, स्टिग्मा भी बाइलोब्ड। मैंने बताया था कार्पल की संख्या हम किस तरीके से ज्ञात कर सकते हैं। कार्पल की संख्या या तो स्टिग्मा को देख करके या स्टाइल्स की संख्या ज्ञात करके, या फिर इससे नहीं पता चलता तो ओवरी का टीएस काटा जाता है। तो कितने कार्पल्स हैं, बाइकार्पिलरी है, दोनों कार्पल्स फ्यूज्ड हैं, सिन कार्पल्स है, लेकिन जो सेप्टम है वो सेंटर तक नहीं जा रहा है, इसलिए यूनिलॉक्यूलर है। सेप्टम सेंटर तक नहीं जा रहा तो लॉक्यूल एक ही है लेकिन कार्पल्स दो हैं, जुड़े हुए हैं, सुपीरियर ओवरी है। लेकिन जब मैच्योर होता है ओवरी, जब मैच्योर हो जाती है तो एक इसमें बहुत ही कैरेक्टरिस्टिक फीचर है Brassicaceae का, वो ये है कि इसमें एक पतली सी झिल्ली बन जाती है दोनों कार्पल्स के बीच में, और वो पतली सी झिल्ली एक भित्ति के रूप में मौजूद होती है और उस भित्ति को बोलते हैं फॉल्स सेप्टम होता है वो, जो कि रैपलम के नाम से जाना जाता है। इसको हम रैपलम कहते हैं, जिससे ये जो बाइकार्पिलरी कंडीशन थी वो यूनिलॉक्यूलर जो कंडीशन थी वो बाइलॉक्यूलर हो जाती है। और ये फॉल्स सेप्टम, इसका नाम है रैपलम, जो कि इसी फैमिली में पाया जाता है और किसी फैमिली में रैपलम नहीं पाया जाता। अगर आपने सरसों की फली देखी है तो उसको अगर सरसों की फली को लंबाई में अगर हम बीच में से चीरते हैं तो एक पतली सी पॉलीथीन जैसी बीच में से झिल्ली निकलती है, जिसकी वजह से वो ओवरी जो है, ओवरी ही तो परिवर्तित हो जाती है फली में, वो यूनिलॉक्यूलर कंडीशन से किसमें चेंज हो जाती है, बाइलॉक्यूलर कंडीशन में चेंज हो जाती है। और ये जो पतली झिल्ली है वो फॉल्स रेपलम बाहर निकल के आ जाता है। स्टाइल बहुत छोटी होती है, स्टिग्मा बाइलोब्ड है और पैराइटल प्लासेंटेशन पाया जाता है। लास्ट में फ्लोरल डायग्राम, फ्लोरल फार्मूला से पहले आपको बताऊँ कि जो फ्रूट है इस फैमिली का सिलिक्वा है, सिलिक्वा फ्रूट है, लेकिन मूली के अंदर जो फ्रूट है वो लोमेंटम कहलाता है। फ्रूट्स हमने स्पेशल नहीं किए थे अलग से, इसलिए आपको फ्रूट्स के नाम याद करने पड़ेंगे। इस फैमिली में जो फ्रूट है उसको सिलिक्वा कहते हैं। पॉलिनेशन, चूंकि इसमें बहुत एक पिक्यूलर किस्म की स्मेल है इस फैमिली के मेंबर्स में, फ्लावर्स कलरफुल होते हैं, येलो होते हैं जैसा कि सरसों में देखा था, तो इंसेक्ट्स अट्रैक्ट होते हैं, इसलिए पॉलिनेशन एंटोमोफिली है, इंसेक्ट्स के द्वारा कीट परागण होता है। फ्लोरल फॉर्मूला सिर्फ मैं सरसों का बता रही हूँ, ब्रेसिका कंपेस्ट्रिस, ई ब्रैक्टियो, ई ब्रैक्टियोलेट, ई ब्रैक्टिएट, ना तो ब्रैक्ट है ना ब्रैक्टियोल है, एक्टिनोमॉर्फिक, बाइसेक्सुअल के मैंने बताए थे, सेपल्स टू प्लस टू है। कोरोला में जो पेटल्स हैं वो चार हैं जो कि क्रूसीफॉर्म के रूप में अरेंज है। एंड्रीशियम जो है टू प्लस फोर है क्योंकि छः हैं, दो छोटे और चार बड़े जो है, टेट्राडायनामस कंडीशन है। गाइनीशियम ओवरी सुपीरियर है और बाइकार्पुलरी कंडीशन है, सिन कार्पस है, ऐसे जुड़ी हुई है, ठीक है। अब इसी ब्रेसिका कंपेस्ट्रिस का ही मैं आपको फ्लोरल डायग्राम बता रही हूँ। ये फ्लोरल डायग्राम है, ये देखिए, ये फ्लोरल डायग्राम में आपको क्लियरली पता चलेगा। देखो ये दो जो बाहर के सेपल्स मैंने चार बताए थे, टू प्लस टू, ये बाहर का सेपल है दो और ये दोनों अंदर के सेपल्स हैं। उसके बाद ये चार पेटल्स हैं, चारों के चारों वॉल्वेट अरेंजमेंट में है, कोई भी सेपल और पेटल्स आपस में जुड़े नहीं है, पॉलीसेपलस और पॉलीपेटलस कंडीशन है। ये देखिए, ये बाहर की जो रिंग है इसमें केवल ये दो स्टेमन्स हैं जो कि छोटे हैं हाइट में, और ये अंदर की रिंग में चार स्टेमन्स हैं जो कि लंबाई में लंबे हैं, जो इसमें हम हाइट नहीं दिखा सकते फ्लोरल डायग्राम में। और ये बाई कार्पिलरी कंडीशन आपको ओवरी की यहाँ पे मैंने अलग से भी बनाई हुई है, ये एक कार्पल है, ये दूसरा कार्पल है, ये बाई कार्पिलरी लेकिन यूनिलॉक्यूलर है क्योंकि सेंटर में यहाँ तक ये सेप्टम नहीं आ रहा है। और ये पैराइटल प्लासेंटेशन में ओव्यूल्स लगे हुए हैं, बीच में लेटर में यहाँ पे एक फॉल्स सेप्टम बन जाता है, जो फॉल्स सेप्टम क्या कहलाता है, रैपलम। रैपलम के ऊपर एक शॉर्ट नोट भी आता है, आप इसके लिए बता सकते हैं कि कौन सी फैमिली में ये पाया जाता है। तो इस तरीके से ये कंप्लीट फैमिली होती है।
साथ में लास्ट में ये भी पूछा जा सकता है कि Brassicaceae भी एक प्रिमिटिव फैमिली के अंतर्गत आती है, तो Brassicaceae के प्रिमिटिव कैरेक्टर्स आप लिख सकते हो कि फ्लावर बहुत अट्रैक्टिव हैं और सारे के पेटल, सारे पेटल्स फ्री हैं, सारे सेपल्स फ्री हैं, सारे स्टेमन्स इसके अंदर फ्री हैं। और दूसरा, आ, जो एंटोमोफिली है, इंसेक्ट्स के द्वारा इसमें परागण होता है, ओवरी सुपीरियर है, ब्रैक्ट और ब्रैक्ट्यूल एब्सेंट है और साथ में एक्टिनोमॉर्फिक कंडीशन है। ये सारे के सारे जो कंडीशंस हैं, ये सारी प्रिमिटिव कैरेक्टर्स हैं, तो ये भी फैमिली एक प्रिमिटिव फैमिली के अंतर्गत आती है। Thank you very much students.